नमस्ते दोस्तों, मैं सोनिया गोयल ekunji चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। मैं ayurveda स्कॉलर हूँ। दोस्तों, वजन बढ़ाना भी लोगों के लिए किसी चैलेंज से कम नहीं है। पूरी दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जो कम वजन से परेशान हैं। आज मैं आपको बताने वाली हूँ तेजी से वजन बढ़ाने के दो खास घरेलू उपचार। इसके साथ ही इस पूरे वीडियो में आप वजन बढ़ाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी पाएंगे, जैसे कि वजन नहीं बढ़ने का क्या कारण है, वजन बढ़ाने के लिए लाइफस्टाइल में क्या छोटे-छोटे सुधार करने चाहिए और क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। पूरा वीडियो देखने पर आपको सारी बात अच्छी तरह समझ में आ जाएगी कि वजन बढ़ाने में कहाँ गलती हो रही है, उसे दूर करके आप अपना वजन आसानी से बढ़ा सकेंगे। दोस्तों, आम फलों का राजा यूं ही नहीं है, ये वजन बढ़ाने के लिए रामबाण औषधि भी है। आम विटामिन्स और मिनरल्स का खजाना है जो कि वजन बढ़ाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। लेकिन आम की तासीर गर्म होती है, इसलिए इसको लेने का एक खास तरीका है जिससे वजन बढ़ता है। जब आप आम खरीद कर लाएं तो उसे कम से कम छह से सात घंटे पानी में या फ्रिज में रखें। इससे आम के अंदर की गर्मी निकल जाती है। अब ये आम हमारे काम का हो जाता है। दोस्तों, ऐसा ही एक बड़े साइज का आम लेकर छील कर उसका गूदा निकालकर मिक्सी में डालिए। इसमें एक गिलास दूध भी डाल लीजिए और थोड़ी चीनी भी डालकर मिक्सी चलाइए। जब सारा मिश्रण एक सार हो जाए तो मिक्सी बंद कर दीजिए। साधारण बोलचाल में इसे अमरस भी कहते हैं। बहुत से लोग अमरस बिना दूध के भी बनाते हैं, लेकिन मैं बता दूं कि वजन बढ़ाने के लिए हमें आम के साथ दूध जरूर मिलाना है। इस अमरस या मैंगो जूस का एक गिलास रोजाना सुबह और शाम को पीना चाहिए, जब तक आम का सीजन रहता है। रोजाना आपको दिन में दो बार इसे पीना है और आप देखेंगे कि एक हफ्ते में ही आपका वजन पाँच किलो तक बढ़ जाएगा। लगातार यूज करने से महीने भर में मनचाहा वजन मिल जाता है। अब मैं आपको वजन बढ़ाने के लिए एक और मोस्ट इफेक्टिव घरेलू उपचार बताने जा रही हूँ। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे या चैनल पर लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके बाद सब्सक्राइब बटन के साथ बेल यानी घंटी के आकार का बटन आएगा, उसे क्लिक करके नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए। इससे हमारा नया वीडियो अपलोड होते ही उसकी जानकारी आपको मिल जाएगी और आप उसे तुरंत देख सकेंगे। दोस्तों, वजन बढ़ाने के लिए सेब यानी एप्पल का कोई जवाब नहीं है। सेब और सेब के रस में विटामिन और खनिज लवण भरपूर मात्रा में होते हैं जो वजन बढ़ाने के लिए संजीवनी है। सरल शब्दों में कहें तो सेब अच्छी हेल्थ के लिए बेहतरीन टॉनिक है। सेब में मौजूद मौलिक एसिड और फास्फोरस लीवर और आंतों के सही तरीके से काम करने के लिए बहुत जरूरी होते हैं। ये डाइजेशन और नर्वस सिस्टम को भी दुरुस्त करते हैं, जिससे पोषक तत्व शरीर के सभी अंगों तक तेजी से और पूरी मात्रा में पहुंचने लगते हैं और वजन बढ़ने लगता है।
दोस्तों, वजन बढ़ाने के लिए सेब का शरबत बनाकर पीना चाहिए। सेब का शरबत बनाने के लिए आप एक सेब को छीलकर उसके मोटे टुकड़े काट लीजिए और एक छोटे बर्तन में डाल लीजिए। अब एक दूसरे बर्तन में एक गिलास पानी उबाल लीजिए। ये उबलता हुआ पानी सेब के टुकड़ों वाले बर्तन में तुरंत डाल लीजिए और इसे अपने आप ठंडा होने दीजिए। जब ये ठंडा हो जाए तो इसमें थोड़ी सी मिश्री या शक्कर यानी चीनी स्वाद के लिए मिला लीजिए। इस तरह एक गिलास सेब का शरबत बनकर तैयार हो जाएगा। इसे आपको दिन में एक बार किसी भी समय पीना चाहिए। ध्यान रहे कि अगर खाना खाने के आसपास के समय में इसे पीना हो तो खाने और इस शरबत के पीने में एक घंटे का गैप रखें। सेब का ये शरबत पीते ही तुरंत खून में मिल जाता है और लीवर, आंतों, नर्वस सिस्टम, हार्ट, मस्तिष्क और पूरे शरीर की एक एक सेल को भरपूर ताकत और नई ऊर्जा दे देता है। इससे शरीर का सारा सिस्टम ठीक से काम करने लगता है और वजन तेजी से बढ़ने लगता है। इस प्रयोग को सारी सावधानियों के साथ करने से पाँच दिनों में ही वजन पाँच छह किलो बढ़ जाता है। लगातार इसको महीने भर तक लिया जा सकता है और अपना मनचाहा वजन आसानी से प्राप्त किया जा सकता है। इतना ही नहीं, सेब का यूज शरीर से सारे विषैले पदार्थों को बाहर निकाल देता है, आंखों की रोशनी भी बढ़ाता है, हार्ट को भी ताकत देता है और दुबले पतले लोगों का वजन बढ़ाकर पूरी तरह हेल्दी बना देता है। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ वजन बढ़ाने के बारे में वो खास बातें जिनको जानना बहुत जरूरी है ताकि वजन बढ़ जाए और फिर दोबारा कम नहीं हो। चिकित्सा विज्ञान का ये कहना है कि अगर आपका बॉडी मास इंडेक्स यानी बीएमआई 18.5 से कम है और आपका वजन कम है और आपको इसे बढ़ाना चाहिए, उसमें भी 17 से 18.5 बीएमआई वाले तो अंडरवेट यानी यानी कम वजन वाले माने जाते हैं। 16 से 17 बीएमआई वाले सीवियर अंडरवेट कैटेगरी में माने जाते हैं। 16 से कम बीएमआई वाले लोग बहुत ज्यादा सीवियर अंडरवेट कैटेगरी में माने जाते हैं। यानी अगर बीएमआई 18.5 से कम है तो इसे तुरंत बढ़ाना चाहिए। दोस्तों, वजन कम होने की बीमारी को सरल शब्दों में कहें तो स्वस्थ रहने के लिए बॉडी में कम से कम जितना फैट होना चाहिए उससे कम फैट बॉडी में रह जाए तो ये हेल्थ के लिए हानिकारक हो जाता है। इसे ही वजन कम होना या अंडरवेट होना कहते हैं और ऐसे में तुरंत वजन बढ़ाने की जरूरत होती है। कम वजन के कारण शरीर में बहुत सी ऐसी बीमारियां पैदा हो जाती हैं जो बहुत ज्यादा तकलीफ पैदा कर देती हैं। जिन लोगों का वजन कम होता है उनके शरीर में ताकत नहीं रहती, उन लोगों का इम्यून सिस्टम भी कमजोर हो जाता है, यानी बीमारियों से लड़ने की ताकत कम हो जाती है। इसके कारण इन्फेक्शंस जल्दी-जल्दी होने लगते हैं, शरीर में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है, शरीर के अंगों को विटामिन्स, मिनरल्स और अन्य पोषक तत्व ठीक से नहीं पहुंचते, इससे शरीर और कमजोर होने लगता है। जिन महिलाओं या लड़कियों का वजन कम होता है उनको पीरियड्स मिस होने लगते हैं, बांझपन होने लगता है, प्रेगनेंसी के दौरान कई तरह की तकलीफें आती हैं, उनको खून की भी कमी होने लगती है, बाल भी झड़ने लगते हैं, यानी हेयर लॉस होने लगता है, हड्डियां कमजोर होने लगती हैं, शरीर में जगह-जगह दर्द रहने लगता है।
जिन लड़के लड़कियों का वजन कम होता है वो लोग कम वजन के कारण सुंदर नहीं दिखते हैं, मनपसंद कपड़े नहीं पहन सकते हैं, फ्रेंड्स, रिलेटिव वगैरह सभी आपको कहने लगते हैं कि आखिर आपकी हेल्थ को क्या हो गया, किसी की नजर लग गई है क्या, और ना जाने क्या क्या। शादी ब्याह के मामले में तो ये इश्यू और भी सेंसिटिव हो जाता है। कई बार तो इसके चलते संबंध नहीं बनते और इस कारण जीवन में तनाव पैदा हो जाता है। आजकल लड़के लड़कियां स्पोर्ट्स में भी खूब हिस्सा लेने लगे हैं। क्रिकेट, बैडमिंटन, दंगल, रेस, कबड्डी वगैरह बहुत से खेलों में वजन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि स्पोर्ट्स में तो सारा खेल ताकत का ही है। जिसका वजन कम है वो स्पोर्ट्स में जाना चाहते हैं, लेकिन कम वजन के कारण क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं। टैलेंट होते हुए भी केवल कम वजन की वजह से उनको सही अवसर नहीं मिल पाता, जिससे वो जीवन में निराश होने लगते हैं। कुल मिलाकर बात ये होती है कि केवल कम वजन होने के कारण लाइफ में हमेशा कुछ कमी सी बनी रहती है, जो वजन बढ़ने से तुरंत पूरी हो सकती है। जब शरीर का वजन कम हो जाता है तो लोग हर तरह से ये कोशिश करते हैं कि कैसे तो वजन बढ़ जाए। बाजारों में बिकने वाले कैप्सूल्स और कई तरह की दवाइयों की तरफ लोग आकर्षित होने लगते हैं। इसका नतीजा बहुत ही खराब निकलता है। इसको खाकर हेल्थ और खराब हो जाती है। दोस्तों, वजन बढ़ाने के लिए घरेलू उपचार बेहद कारगर होते हैं, साथ ही साथ ये सेफ होते हैं, यानी हेल्थ को और किसी तरह नुकसान यानी साइड इफेक्ट नहीं पहुंचाते, बल्कि हर तरह से फायदा ही करते हैं। दोस्तों, वजन नहीं बढ़ने के कई कारण होते हैं। अब मैं आपको कुछ कारण बताने जा रही हूँ जिसकी वजह से वजन नहीं बढ़ता है। जो कुछ भी आप खाते पीते हैं उसमें अगर आप ऐसी चीजें नहीं खा पी रहे हैं जो कि शरीर में फैट बढ़ाती हो, तो इस कारण आपका वजन नहीं बढ़ पाता है। हाइपोथायरॉयड यानी थायराइड जरूरत से ज्यादा एक्टिव होना भी वजन नहीं बढ़ने का एक कारण होता है। अगर अचानक पसीना आना और थकान होने के साथ-साथ वजन गिरने लगे तो थायराइड जरूरत से ज्यादा एक्टिव हो सकती है। डायबिटीज भी कई बार वजन नहीं बढ़ने का कारण बन जाती है। बहुत ज्यादा कसरत करना, मानसिक तनाव होना, खाना पचने की शक्ति अच्छी नहीं होना भी वजन नहीं बढ़ने के मुख्य कारण है। दोस्तों, उपचार के साथ-साथ सावधानियों का जरूर पालन करना चाहिए। सावधानियों का पालन करने से वजन तेजी से बढ़ता है और परमानेंट होता है। पानी पीने में एक बात का खास ख्याल रखना चाहिए, खाना खाने के एक घंटा पहले और बाद तक पानी नहीं पीना चाहिए। इससे खाना ठीक से पचने लगता है और पूरे पोषक तत्व शरीर को मिलने लगते हैं और वजन बढ़ने लगता है। वजन बढ़ाने के लिए ऐसी चीजें ज्यादा मात्रा में खानी चाहिए जिनमें कैलोरीज ज्यादा होती हैं। इसके लिए मूंगफली, बादाम, अखरोट, काजू, पिस्ता, तेल, अलसी, नारियल, फ्रूट जूस, दूध और दूध से बनी चीजें खूब खानी चाहिए। जिन चीजों में प्रोटीन ज्यादा होता है ऐसी चीजें खूब खानी चाहिए। सभी दालों में और सोयाबीन में प्रोटीन खूब होता है, इसलिए दालें और सोयाबीन खूब खाना चाहिए। साथ में अगर सीजनल वेजिटेबल भी खा रहे हो तो दाल और सोयाबीन पहले खानी चाहिए, उसके बाद सीजनल सब्जियां खानी चाहिए। इससे प्रोटीन पहले पचकर शरीर को मिल जाता है और वजन बढ़ता है।
वजन बढ़ाने के लिए अच्छी नींद लेना बहुत जरूरी है, क्योंकि इससे शरीर के सारे सिस्टम रिलैक्स होकर फिर अच्छी तरह से काम करने लगते हैं। इससे वजन तेजी से बढ़ने लगता है। जहां तक कसरत की बात है तो वेट लिफ्टिंग इसके लिए सबसे अच्छी कसरत होती है। अपने लोकल फिजिकल ट्रेनर की मदद लेकर थोड़ी-थोड़ी वेट लिफ्टिंग चालू करनी चाहिए। इससे हड्डियां और मांसपेशियां दोनों मजबूत होने लगती हैं और वजन भी बढ़ने लगता है। योग भी वजन बढ़ाने में बहुत मदद करता है। इसके लिए भुजंगासन और वज्रासन सबसे अच्छे माने जाते हैं। इसके साथ ही कपालभाति प्राणायाम भी जरूर करना चाहिए। स्मोकिंग यानी धूम्रपान बिल्कुल नहीं करना चाहिए और शराब भी नहीं पीनी चाहिए, क्योंकि ये हेल्थ को खराब करती है और वजन नहीं बढ़ने देती। जिन लोगों को अपना वजन बढ़ाना होता है उन लोगों को दिन में केवल दो बार की बजाय पाँच से छह बार तक खाना चाहिए। खाने में क्या-क्या खाना चाहिए ये मैं पहले ही आपको बता चुकी हूँ, इसलिए आप उन सभी चीज़ों में से अपनी सुविधा के हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं और एक चार्ट बना सकते हैं कि कौन-कौन से टाइम पर आपको क्या-क्या चीज़ें खानी है और कितनी-कितनी मात्रा में खानी है। इस डाइट चार्ट को आप तब तक फॉलो करें जब तक कि आप इन रेमेडीज का यूज कर रहे हैं। इससे आपका वजन अपने आप ही बढ़ने लगेगा। तो दोस्तों, अब आपको कम वजन के कारण परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल होगा। इस वीडियो में वजन बढ़ाने के लिए बताए गए घरेलू नुस्खे और साथ में बताई गई सावधानियों को सही तरीके से यूज करके आप पहले दिन से ही अपना वजन बढ़ा सकते हैं। फिर जब आपको खुद फायदा दिखने लगे तो आप इन नुस्खों को लगातार काम में लेते हुए अपना मनचाहा वजन पा सकते हैं। आप हेल्दी रहें, ताकतवर रहें और खुश रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आपसे विदा लेती हूँ। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो यह वीडियो फेसबुक पर अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उनको भी फायदा हो सके। ऐसे ही बहुत सारे यूजफुल वीडियोस के लिंक्स इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, आप उन्हें क्लिक करके उन वीडियोस को भी देख सकते हैं। इसके अलावा आप अपनी समस्याएं हमें वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में भी लिख सकते हैं। ऐसी ही इंटरेस्टिंग और यूजफुल इन्फॉर्मेशन देखते रहने के लिए ekunji चैनल को फ्री सब्सक्राइब कीजिए।